तो NN CLASSES में आपका स्वागत है। जैसा आप जानते हैं, उत्तराखंड वन दरोगा भर्ती और स्नातक स्तरीय भर्ती परीक्षा की जो लिखित परीक्षा हुई थी वो कैंसिल हो गई है, निरस्त हो गई है। अब जो है दोबारा से री एग्ज़ाम होगा। तो दोनों ही परीक्षाएँ जो हैं वो मार्च माह में होनी है, प्रस्तावित है ये कि मार्च माह में होंगी। दूसरी चीज़ कि उत्तराखंड वन दरोगा भर्ती की परीक्षा जो थी इसकी तैयारी हमने पीछे भी करवाई थी जब ये पेपर हुआ था। अब भी इसके लिए जो है आगे जो है तैयारी करवाई जाएगी। तो देखिए, इस भर्ती परीक्षा को लेकर थोड़ा सा संशय चल रहा है कि कौन इसमें पेपर दे पाएगा, तो उसी सब पर हम चर्चा आज करने वाले हैं। तो चलिए, सबसे पहले पहला डाउट जो अभ्यर्थियों को है वो ये है कि कौन-कौन इसमें पेपर देगा। तो देखो, इसमें क्या था, तिरासी हज़ार सात सौ छिहत्तर लोगों ने इसमें फॉर्म भरे थे और पेपर जो दिया था वो दिया था इक्यावन हज़ार नौ सौ इकसठ। तो अब पेपर कौन दे पाएगा? तो पेपर सिर्फ यही अभ्यर्थी दे, दे पाएंगे जो इक्यावन हज़ार नौ सौ इकसठ है। मतलब जो बच्चे पिछली बार जिन्होंने पेपर दिया था जुलाई में, उनको ही पेपर देने का मौका दिया जाएगा। उन लोगों को मौका नहीं मिलेगा जिन्होंने फॉर्म भरा लेकिन पेपर नहीं दिया। दूसरा कि ये अधियाचन दोबारा, मतलब इसका फिर से नोटिफिकेशन नहीं आएगा, मतलब नए बच्चों को इसमें मौका नहीं मिलेगा। तो सीधी सी बात है कि सिर्फ वही बच्चे पेपर देंगे जिन्होंने पहले पेपर दिया था, उसके अलावा कोई अन्य इसमें पेपर नहीं देगा। तो पहली चीज़ तो ये क्लियर हो गई। दूसरी चीज़ कि अब इसमें क्या होगा कि ये जो इक्यावन हज़ार नौ सौ इकसठ बच्चे हैं जब ये पेपर देंगे तो इसके बाद अब मेरिट लिस्ट जो है वो फाइनल लगेगी डायरेक्ट। कहने का मतलब है इसमें अब शारीरिक परीक्षा नहीं होगी, मतलब इसमें जो रनिंग थी वो अब नहीं होगी। आपको सीधे ये इक्यावन हज़ार नौ सौ इकसठ बच्चों को पेपर देना है, सीधे मेरिट लिस्ट में आप लोग आएंगे और डायरेक्ट उसके बाद डीबी हो जाएगा। इसमें एक और चीज़ है कि उन बच्चों को भी इसमें जो है ब्लैक लिस्टेड कर दिया गया है जिनका पता लग गया कि ये लोग नकल में शामिल थे। अब देखो, ये भर्ती परीक्षा कैंसिल हुई क्यों? देखो, इसका सबसे बड़ा कारण क्या है, इस आर्टिकल में आप देख लीजिए। देखो, सबसे पहले वीडियो और वीपीडीओ की बात करते हैं कि ये कैंसिल क्यों हुई। तो आयोग के मुताबिक स्नातक स्तरीय भर्ती परीक्षा में एक सौ इकतीस अभ्यर्थी पेपर लीक और नकल में संलिप्त पाए गए, जबकि अस्सी अभ्यर्थी ऐसे हैं जिनका पता जिनका पता गलत है। तो आप समझ लीजिए, मतलब कि आठ और तीन ग्यारह, मतलब दो सौ ग्यारह बच्चे और मतलब नौ सौ के आसपास पोस्टें थी, उसमें दो सौ ग्यारह बच्चे ये वो बच्चे हैं जो बाहर आए, मतलब जिनका पता लगा कि हाँ भाई ये लोग जो है नकल जिन्होंने की। इसके बाद भी बहुत बच्चे हंड्रेड परसेंट इसमें ऐसे होंगे जिनका पता नहीं लग पाया। ठीक है, तो बिल्कुल सही ये डिसीजन है, क्योंकि देखो थोड़ा सा इसमें समस्या उन अभ्यर्थियों को हंड्रेड परसेंट हुई है जिन जिनका मेरिट में नाम था। क्योंकि देखो, कोई भी पेपर निकालना बिल्कुल आसान बात नहीं है, फाइनल मेरिट में आना बिल्कुल आसान बात नहीं है, मेरिट में आके डीबी करवाना बिल्कुल आसान बात नहीं है, और उसके बाद आपको पता लगता है कि पेपर कैंसिल हो गया। तो मैं इस बात को बहुत अच्छे से समझ सकता हूँ कि आप सेलेक्टेड हो जाओ और then उसके बाद पता लगे कि भाई पेपर ही जो है रद्द हो गया, तो बहुत पीड़ाजनक ये बात है। दूसरी बात करते हैं हम वन दरोगा के लिए। तो वन दरोगा में भी लगभग डेढ़ सौ अभ्यर्थियों की प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष यानी डायरेक्ट और इनडायरेक्ट रूप से संलिप्तता का अनुमान है। इसकी जांच चल रही है।
आप ये समझिए कि 316 तो पोस्टें हैं और इसमें से 150 जो है इसमें नकल में संलिप्त है। तो आप ये समझिए कि भाई 150 में से मतलब एक तरह से देखा जाए तो सीधे सीधे 50% तो ये नकल में पहले ही आयोग बता रहा है, जो कि एक सरकारी आंकड़ा है। आप खुद समझिए कि इसमें सेलेक्टेड रहे कितने फिर, मतलब जो अपनी मेहनत से हुए कुछ ही बच्चे होंगे, मतलब 10% भी होंगे, ये भी बड़ी बात है, 10% 20% भी होंगे, ये भी अपने आप में एक बड़ी बात है। क्योंकि अगर 150 का पता लग गया है, बाकी का पता नहीं लगा, तो कहीं ना कहीं ये सोचने वाली बात है। और ये जो डिसीज़न फिर उसके आधार पे अगर ये चीज़ें सही हैं तो डिसीज़न ये बिल्कुल सही है। थोड़ा सा देखो पीड़ाजनक है उन अभ्यर्थियों के लिए जो इसमें सेलेक्टेड हुए थे और जो अभी पेपर जो है निरस्त हो गया है, उस वजह से 100% ट्रॉमा में होंगे, इस चीज़ को समझा जा सकता है। लेकिन आप ये चीज़ समझिए, जब आपने इतनी नकलखोरी के बीच में आप सेलेक्ट हुए तो तब क्यों नहीं सेलेक्ट होंगे आप जब पारदर्शिता के साथ पेपर होगा। बस आयोग को थोड़ा ध्यान देना होगा कि भाई अपना पेपर पूरा पारदर्शिता से करवाएं, 100% आप लोगों का सिलेक्शन होगा, मुझे पूर्ण यह विश्वास है, क्योंकि हमारे खुद भी इसमें बच्चे सेलेक्टेड हैं और मैं सबको अच्छे से जानता हूँ, सब पढ़ाई वाले बच्चे हैं, लगभग दो दो तीन तीन चार चार साल से तैयारी कर रहे हैं। तो आपका अनुभव और आपने जो सही तरीके से आप पास हुए, 100% आपको उसका जो है फल मिलेगा। ऐसा नहीं होगा कि आप सेलेक्टेड नहीं होंगे, आप तब सेलेक्टेड हुए थे, अब भी सेलेक्टेड होंगे, क्योंकि नॉलेज कभी वेस्ट नहीं जाता। 100% आपने अच्छी पढ़ाई की होगी तभी आप तब भी सेलेक्टेड हुए, अब भी आप सेलेक्टेड होंगे। मेरी पूरी, मुझे ये पूरी उम्मीद है अपने बच्चों से कि वो सब सेलेक्टेड होके दिखाएंगे और ये भी दिखाएंगे कि हाँ भाई हमने तब भी निकाला था और अब भी निकाला है, ठीक है ना। तो इससे निराश नहीं होना है, अपनी तैयारी में वापस लग जाना है, ठीक है। तो ये तो रही बात। बाकी आ, वन दरोगा के लिए एक दो दिनों में आ, जो है स्पेशल हमारे पास अब क्लास शुरू होने वाली है, लाइव सेशन होंगे, एक सेपरेट वीडियो उसकी जल्द ही आ जाएगी। तो वन दरोगा के लिए भी अब जल्द से जल्द हमारी जो है नई कक्षाएं भी शुरू हो जाएंगी। जिन भी बच्चों को उत्तराखंड वन दरोगा के लिए तैयारी करनी है वो हमारे नंबर 8864964977 पर Whatsapp करके अधिक जानकारी ले सकते हैं। जल्द ही 2-4 दिन के अंदर अंदर जो है क्लासें इसमें शुरू होने वाली। तो चलिए आज के लिए इसको यहीं पे ख़त्म करते हैं, मिलते हैं आपको फिर से नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय उत्तराखंड।